Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग ठीक होंगे। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप दही से फेशियल किस तरीके से कर सकते हो। इसे करना बहुत ही ज़्यादा आसान है और मेरे कहने से आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। आपके चेहरे पे इतना अच्छा निखार आएगा, इतना ग्लो आएगा, बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि आपने कोई होममेड फेशियल नहीं किया, आप पार्लर में कोई अच्छा सा और महंगा फेशियल करा के आए हो। इतना ज़्यादा निखार आपके चेहरे पे आएगा। लेकिन इस फेशियल को वही ट्राई करेंगे जिनकी स्किन को जो मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ वो सब कुछ आपकी स्किन को सूट करता है, तभी आप इस फेशियल को करें, नहीं करता तो आप इसे छोड़ दीजिए, ठीक है ना। और मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी जो मैंने आपको बहुत तरीके से बता रखा है कि आप घर की चीज़ों से किस तरीके से अपनी स्किन की देखभाल कर सकते हो, तो आप उन्हें भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन अपने चेहरे पे कुछ भी लगाने से पहले आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि जो आप अपने चेहरे पे लगाने के लिए जा रहे हो वो सब कुछ आपकी स्किन को सूट करता है कि नहीं करता। करता है तभी आप ट्राई किया करें, नहीं करता तो आप उसे छोड़ दीजिए। तो चलिए फटाफट से देखते हैं कि इस फेशियल को आपको किस तरीके से करना है। तो दोस्तों, इस फेशियल को करने से पहले आपको सबसे पहले तो अपने चेहरे को साफ़ करना है। तो मेरा चेहरा पहले से साफ़ है, मैं साफ़ करके ही बैठी हूँ। ये मैंने लिया है घर का गाढ़ा दही और आपको यहाँ पे गाढ़ा दही लेना है। हो सके अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी जो दही है वो थोड़ी सी पतली है तो आप उसे छलनी में छान दें और छानने के बाद जो उसका एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे गिर जाएगा। जो गाढ़ा दही छलनी में रहेगा आप उसको यहाँ पे यूज़ करें, ठीक है। सबसे पहले हम करेंगे अपने चेहरे की cleansing. तो इसके लिए आपको थोड़ा सा दही लेके और जैसे मैं कर रही हूँ इसी तरीके से कम से कम दो मिनट के लिए अपने चेहरे की मसाज करनी है। तो देखिए मैं दो मिनट के लिए अपने चेहरे की कर रही हूँ मसाज। इसे मतलब क्या होगा, इससे मतलब क्या होगा, इससे जो हमारे चेहरे की गंदगी है सारी गंदगी साफ़ हो जाएगी और जो हमारी स्किन है एकदम क्लीन हो जाएगी। तो ये वाला स्टेप आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो मुझे यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं। दो मिनट के बाद आपको नॉर्मल पानी लेना है और या फिर आप ठंडा पानी भी ले सकते हो। लेने के बाद आपको एक कॉटन का हैंकी लेना है और उसे डिप करके आपको अपने पूरे चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो देखिए मैंने चेहरे को यहाँ पे साफ़ कर लिया। अब मैंने यहाँ पे ये क्या लिया है, ये है sugar powder, यानी कि जो चीनी होती है सफ़ेद चीनी जिसे हम चाय चाय या दूध में डालते हैं, तो उसका मैंने यहाँ पे पाउडर बना के रखा हुआ है। ये बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए, तो आप इसकी क्वांटिटी अपने हिसाब से ले लें। यहाँ पे मैंने आधे चम्मच के करीबन लिए और जितनी मैंने यहाँ पे sugar powder लिया है उतना ही मैंने लिए यहाँ पे दही, मतलब दोनों की मैंने आधे आधे चम्मच के करीबन लिए। दोनों को मैंने अच्छे से यहाँ पे मिला लिया। अब हम करेंगे स्क्रब। तो स्क्रब अगर आपको ज़रूरत है करने की, आपको ऐसा लगता है कि आपको काफ़ी टाइम हो गया है, काफ़ी टाइम से आपने अपने चेहरे का स्क्रब नहीं किया है, तब तो ये वाला स्टेप आप फॉलो करें। और आपको ऐसा लगता है कि नहीं, आपको स्क्रब करने की ज़रूरत नहीं है, आपने एक या दो दिन पहले स्क्रब किया है, तब ये वाला स्टेप आप स्किप कर दें, ठीक है ना। तो देखिए स्क्रब करने से क्या होगा, जो हमारी डेड स्किन है वो बाहर निकलती है और हमारी स्किन शाइनी होती है, हमारी स्किन पर काफ़ी अच्छे से ग्लो भी आता है। तो हफ्ते में दो दिन आप स्क्रब ज़रूर किया करें और वही स्क्रब आपको करना चाहिए जो आपकी स्किन को सूट करता है। लेकिन मैं भी जो आपको बताती हूँ ना, मैं अपने स्किन के अकॉर्डिंग लेती हूँ, जो भी मैं लेती हूँ, और आपको बता भी देती हूँ कि अगर आपकी स्किन को सूट नहीं करता तो आप ये सब छोड़ दें। तो देखिए दो मिनट के लिए मैंने अपने चेहरे पर स्क्रब किया। स्क्रब करने के बाद अब मैंने कॉटन के कपड़े से अपने चेहरे को कर लिया साफ। तो मैंने अभी दो स्टेप किए हैं बस, और एक तो किया मैंने cleansing और उसके बाद मैंने स्क्रब किया। तो अब मेरे दो स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे बनाना है एक पैक। तो पैक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है दही और यहाँ पे मैंने लिया है बादाम का तेल। अगर जो मैंने यहाँ पे बादाम का तेल लिया है, अगर आपके पास में नहीं है या फिर आपकी स्किन को सूट नहीं करता तो इसकी जगह कोई भी ऑयल ले सकते हो जो आपकी स्किन को सूट करता है। ये है मेरे पास मेथी पाउडर जो हमारी स्किन को टाइट करके रखता है। और अगर आपकी लूज स्किन है, आपको ऐसा लगता है कि आपकी लटकी हुई स्किन है, टाइम से पहले आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा रिंकल्स की प्रॉब्लम है, तो आप ये वाला पैक अपने चेहरे पे ज़रूर लगाएं। थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाला है गुलाब जल, और डालने के बाद अब मैं इन सबको अच्छे से मिला लेती हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है थोड़ा सा गाढ़ा हो गया तो आप इसमें थोड़ी सी दही या गुलाब जल डाल सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा पतला लग रहा है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा मेथी पाउडर भी डाल सकते हो। मेथी पाउडर मैंने किस तरीके से बनाया है, मेथी को मैंने हल्का सा धूप में सुखाया था। सुखाने के बाद उसको मैंने अच्छे से मिक्सी जार में डाल के और पीस के उसका पाउडर बना के मैंने एक कंटेनर में बंद करके रख दिया। अब जब भी मुझे ज़रूरत पड़ती है मैं इसी में से इसी में से ले लेती हूँ। तो देखिए जो हमारा पैक है बनके तैयार हो गया। अब मैं इसे क्या करूँगी, अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लूँगी। अगर आप इसे अपने नेक पे लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, अपने हाथों पे लगाना चाहते हो तो हाथों पे भी लगा सकते हो। हमारी स्किन को टाइट करने में ये हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो दोस्तों मेरे कहने से ये वाला फेशियल आप ज़रूर ट्राई करना, आपको इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो देखिए पैक को मैंने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा दिया। लगाने के बाद अब मैं इसे कम से कम दस मिनट के लिए इसी तरीके से लगा के छोड़ देती हूँ। दस मिनट के बाद हमें क्या करना है फिर मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए इसे हो चुके हैं पूरे दस मिनट, और दस मिनट के बाद आपको क्या करना है, आपको हल्के हाथों से अपने चेहरे की मसाज करनी है और इस पैक को आपको मसाज करते हुए ही निकालना है। आप इस फेशियल को दस दिन में एक बार या फिर हफ्ते में एक बार कर सकते हो। इसका आपकी स्किन पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा, बल्कि आपकी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ही अच्छा ग्लो देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छा निखार आपके चेहरे पे आएगा। लेकिन आपको इतना ध्यान देना होगा, जैसे जैसे मैंने आपको बताया है आपको उसी तरीके से अपनी स्किन पर इनसे केयर करनी होगी, ठीक है ना। तो देखिए अब मैं मसाज कर लेती हूँ, और यहाँ पे मसाज करने के लिए आपको कितना टाइम देना है, कम से कम दो मिनट के लिए। जब आपको ऐसा लगे कि दो मिनट हो चुके हैं तो दो मिनट के बाद आपको क्या करना है, फिर आपको नॉर्मल पानी लेना है या फिर ठंडा पानी लेना है, और या तो डायरेक्ट आप पानी से अपने चेहरे को धो भी सकते हो, डायरेक्ट नहीं धोना चाहते तो कॉटन के कपड़े से अपने चेहरे को अच्छे से साफ कर सकते हो। तो देखिए अब मुझे हो चुके हैं पूरे दो मिनट, और दो मिनट के लिए मैंने अपने पूरे चेहरे की अच्छे से मसाज कर ली और अब मैं इस पैक को अच्छे से यहाँ से हटा लेती हूँ। तो देखिए अब आपको क्या करना है, मैंने यहाँ पे चम्मच ली है और चम्मच से इस तरीके से जो मेरे चेहरे पे पैक लगा हुआ है ना, जो एक्स्ट्रा है वो इसमें आ जाएगा। उसके बाद मैं अपने चेहरे को पानी से धो लूँगी। और चेहरा धोने के लिए मैंने नॉर्मल पानी लिया था, क्योंकि अभी आप जानते हो ना कि अभी इतनी ज़्यादा ठंड नहीं है, बहुत हल्की ठंड है, तो गर्म पानी लेने की आपको ज़रूरत नहीं है।
और आप नॉर्मल या फिर ठंडा पानी लें। तो देखिए इस तरीके से मैंने चेहरे को कर लिया साफ़। अब मैं अपने चेहरे को ठंडे पानी से धो के आती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने चेहरे को अच्छे से धो लिया और धोने के बाद आप मेरी स्किन देख सकते हो कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और ग्लोइंग आपको नज़र आ रही होगी। और वैसे आप लोग ये कमेंट्स करते हो कि दीदी आपकी स्किन तो हमेशा ही चमकदार रहती है, हमेशा ग्लो करती रहती है। तो देखिए मेरी स्किन क्यों इतनी चमकदार है, क्यों ग्लो करती है, क्योंकि मैं टाइम टू टाइम अपनी स्किन की बहुत ज़्यादा केयर करती हूँ। तो इसलिए लास्ट में आपको क्या करना है, आपको लेना है गुलाब जल और इसे लेके आपको इस तरीके से थोड़ी सी, जैसे कि हम थपकी लगाते हैं ना किसी चीज़ में, तो आपको इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से अपने चेहरे की थपकी लगानी है। और लास्ट में मैंने गुलाब जल इसलिए लिया है क्योंकि देखिए एक तो हमारी स्किन को ये बहुत ही ज़्यादा टाइट करके रखता है और दूसरा ये है कि कभी कभार ऐसा होता है किसी चीज़ से हमें एलर्जी हो जाती है, हमारे चेहरे पे दाने निकल जाते हैं, रेडनेस हो जाती है। तो मैं क्या करती हूँ, जब मैं गुलाब जल को अपने पूरे चेहरे पे लगा लेती हूँ तो ना तो मुझे पिंपल्स निकलते हैं और ना ही रेडनेस होती है, ना ही किसी चीज़ से मुझे जलन होती है। तो इसलिए मैं गुलाब जल और एलोवेरा बहुत ज़्यादा अपने चेहरे पे लगाती हूँ। अगर आप चाहते हो गुलाब जल में थोड़ा सा एलोवेरा भी मिक्स करके लगा सकते हो और तो इसका भी रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। तो अब आपको क्या करना है, फटाफट से लाइक कर दीजिए मेरी वीडियो को और देखिए मेरे चेहरे पे कितना अच्छा निखार आया है। तो आप लोग ट्राई करना, आपके चेहरे पे भी ऐसा ही निखार आएगा।
तो मैंने आप सभी को कितना आसान तरीका बताया है कि आप कितने आसान तरीके से अपने स्किन की देखभाल कर सकते हो। जो चीज़ें आपकी फ्रिज में होती हैं या फिर आपकी किचन में होती हैं, आप उनसे ही अपनी ब्यूटी को सुधार सकते हो और अपने चेहरे की स्किन को चमकदार बना सकते हो। तो आपको क्या करना है, जितना आसान तरीका मैंने आपको बताया है उतने ही आसान तरीके से आपको मेरी वीडियो को लाइक करके जाना है, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए। दोनों जगह मेरी आईडी है natural Pooja और मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, जिसका लिंक दे दिया है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में। और वहाँ पर मैंने इतने अच्छे अच्छे व्लॉग्स डाले हैं, अगर आपने नहीं देखे तो जाके देखिए, क्योंकि मैं अभी अभी गई थी कुछ टाइम पहले और गोवर्धन की परिक्रमा लगा के आई हूँ। तो हम लोगों ने गोवर्धन की परिक्रमा किस तरीके से लगाई आपको देखने को मिलेगा मेरे सेकंड चैनल। फटाफट से मेरे सेकंड चैनल पर जाइए और मेरे व्लॉग्स देखिए। मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आप सभी को कैसे लगे। ऐसे ही प्यारी सी वीडियो के साथ आप लोगों से बहुत ही जल्दी से मुलाकात होगी। Bye bye.